वीडियो में स्वागत है तो यहां पर एक और नया बीटा का अपडेट रूल आउट होना शुरू हो गया है यह क्लोस बीटा का अपडेट जिसके अंदर आपको कुछ नए इंट्रेस्टिंग फीचर्स देखने को मिल जाते हैं तो चलिए आपको यहां पर दिखा देता हूं क्या क्या इस अपडेट में आपको देखने को मिल जाएंगे तो यहां पर पहले बता दूँ चाइना बीटा रूम है और इसमें जो जो नए नए फीचर्स आ रहे हैं वो मौस्ट प्रभबिली मियूआ 11 के फीचर हैं जिसको मियूआ 10 के अंदर टेस्ट किया जा रहा है और वो काफी जल्दी आने वाले हैं तो चलिए यहां पर वीडियो शुरू करते हैं उससे पहले अभी आपको बता दूँ जो जो फीचर मियूआ 11 के अप मियूआ 10 के गलोबल रोम के अंदर यूज़ कर सकते हो उन सब के फाइल का मैंने एक एपी के लिंक बना के आपको दे द होगे लिंक दे दूँगा आपको डिस्क्रिप्शन में उससे पहले अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज या सब्सक्राइब जरूर कर लेना साथ ही साथ इस वर्जिन का डाउनलोड लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा जो की है 9-8-20 यह क्लोज बीटा वर्जिन है आपको इसको यूज करने के लिए टेवल आपके थूफ फ्लेश करना होगा यहां पर आप देख सकते हैं लेटेस्ट आपको अगस्त का 059 आपको एंडॉइट सेक्रेटी पैच देखने को मिल जाता है जो की लेटेस्ट वर्किंग आपको दे देखने को मिलते थे सबको एक option के अंदर दिला दिया गया है जैसे की कास्ट प्रिंटिंग पॉर्टेबल होट्सपॉर्ट वीपी एन एरप्लें मोड डेटा यूज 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 भी थैतरिंग और ब्लूद थैतरिंग का आपको यहां पर option मल जाता है इसमें मेन फंशन आपको नया देखने को मिलता है जो कि है कास्ट का कास्ट के अंदर जाओगे तो पूरा आपको री डिजाइन नया मेनू देखने को मिल जाता है जिसमें आप यहां पर कास्ट के अलग-अलग फीचर्स को यूज कर सकते हो जो कि मियुवाई के special features आपको यहां पर देखने क एक और देखने को मिलेंगे यहां पर आप मिनिमाइस करके window को अपने TV में आप फुल स्क्रीन में आप बढ़े में देख सकते हो फोन में झोटे में दिखा सकते हो तो इस तरीके के नए-एन फंशन आपको इसके अंदर देखने को मिलने वाले हैं यहां पर कास्ट में आप को पूरी तरीके से option मिल जाता है कि आपको किस चीज में कास्टिंग करनी है कास्ट का मतलब कि अपने आप फोन को जो आगर आप टीवी से करनेक्ट करना चाहो तो उससे करनेक्ट कर सकते हो जो भी आपके फोन में दिखाएगा वो टीवी में शो करेगा इसी तरीके से PC या लैप्टॉप के अंदर भी आप इस चीज को यूज कर सकते हो तो यहां पर इस तरीके से पूरा option आपको नया तरीके का देखने को मिल जाता तो वीडियो में आपके लिए जरूर से लेके आता रहूंगा तो प्लीज जा चैनल को जरूर से नीचे रैट करका बटन दबा के सब्सक्राइब जरूर कर लेना कोई भी दिक्कत हो तो टेलीग्राम ग्रूप को भी आपारे जॉइन कर सकते हो उसके लावा नया और भी option की बात करी जाए तो यहां पर यह option हाला कि दूसरे devices में काफी जल्दी आ गया था लेकिन note 5 pro में अब इसको आया है यह update में नया dark mode का option आपको देखने को मिल जाता है अब आपको इस dark mode में नया क्या है dark mode तो हमको पहले से ही देखने को मिल गया था लेकिन भाईयो बहनों यहा पर नया dark mode आपको देखने को मिलता है जिसके अंदर आप इसका schedule का एक नया option देख सकते हो तो literally काफी अच्छा MIUI 11 के अंदर features देने वाले हैं यह चीज़ तो पक्की बात है क्योंकि यहां पर जो schedule option आप देख सकते हो तो अब आप अपने dark mode को schedule कर पाऊगे कि आपको कौन स चीज के लिए यहां पर schedule option दिया है मालो अभी यहां पर time मेरे में 9 बजे दिखा रहा है तो अब यहां पर मैं अगर schedule कर दूँ 9-1 का तो अपने आपी 9-1 पे यहां पर आपका dark mode enable हो जाएगा तो enable यानि on हो जाएगा अगर आपको off करना है तो मैं 9-1 का off पर रखता हूं त तो आप कुछ दिन बाद कुछ time second बाद देखोगे कि अपने आपी यह off हो गया है तो इस तीस की तरह से आपको एक नया dark mode के अंदर option देखने को मल जाता है उसके लावा नीचे वगयर आप आओगे तो same status war का आपको नया option full screen mode का option और text size as usual आपको देखने को मलता है इसके अ नहीं देखने को मिलेगा sound system आपको same as usual notification same as usual home screen वगएर आपको यहां पर नया option देखने को मल जाता है जो कि आपको ऊपर दिखाऊं तो swipe up करने का option है swipe up on home screen या swipe down on home screen जिसमें तीन तीन नया option add हो गये है इसमें काफी जल्दी note 5 pro में भी I think app drawer का option officially आ जाएगा फिलहाल तो नह home में आपको officially देखने को मिल जाता है जो कि यही बात बताता है कि आपको काफी जल्दी देखने को मिल जाएगा official room के अंदर भी जो की काफी अची बात है उसके लाब और नहा पर नए function की बात करी जाए तो आपको नहा option देखने को मिल जाता है battery में तो आप जैसे ही अंदर यह इल्टरा बैटरी सेवर आपको फोन के अंदर पूरा एक अल्टरा सेविंग मोड में ले जाता है जिसमें सिर्फ कुछी चीजे वर्क करती है और आपका फोन जित्ता ज़्यादा हो सके उत्ता ज़्यादा यहाँ पे बैटरी लाइफ को बढ़ाने की कोशिश करता है फिल को नहीं हुआ क्योंकि अगर मैं आपको बाफिस चीजे कि दिखाँ तो मैंने आप एक गल्दी करी है नहीं हो फोसलेो फोलaj कि नहीं होता है तो मैंने on कर रखा आपके साम नहीं और आपको आगे दिखा दूँगा कि यहां पर डाक mode off होता है कि नहीं होता है एडिशनल सेटिंग में आपको यही सब option देखने को मिल जाता है हाला कि apps के अंदर आपको एक नया option अब सब इसके अंदर ही आपको देखने को मिल जाता है जो कि आपके ग्लोबल रोम में नहीं आएगा यह चीज़ आप दिहान रखके चलो उसके लावा कि आपको गेम टर्बो वगरा यहां पर अभी एक फीचर अभी भी वाकी है जो कि है security के अंदर आपको एक नया totally option देखने को मिल जाता है नया totally option क्या है आप देख पाओगे कि पहले आपको नीचे और भी सारे option देखने को मिलता थे जो कि अब इसके अंदर से हटा दिये गए हैं अब यहां पर आपको एक नया option इसके अंदर देखने को मिल जाएगा इस security के इस बगल में utilities का आपको ध्यानों का एफ वाल्ट में पहले हमको यह utilities का option देखने को मिलता था जिसमें को सारे apps के shortcut देखने को मिलते थे अब इसी तरीके से कुछ यहां पर security के अंदर भी आपको utilities का option मिल गया है जिसके अंदर आपको काई सारे option नहीं नहीं देखने को मिल गया है फिलाहल के लिए तो यह चाइनीज में है लेकिन यहां पर जो चीज आइकन देखके आप समझ सकते हो तो यहां पर देखो तो यह बूस्ट करने का है यहां पर deep clean करने का आपको direct option मिल जात जाता है और यहां पर आपको web recharge का और direct option देखने को मिल जाता है और यह है schedule power on off का settings वगयरा का आपको सबका option इसी के अंदर देखने को मिल जाता है तो एक तरीके से नहीं setting पूरी उन्होंने दे दी गई है security के अंदर बस आपको इतना ही material देखने को मिल जाता है जिसमें battery drain battery users data user security scan देखने को मिल जाता है data users के भी अंदर यहां पर थोड़ा बहुत change किया गया है top up अगयर आपको यहां पर नया तरीके के थोड़ा मैनू देखने को मिलेगा तो यह चीज आपको यहां पर नहीं देखने को मिलती है overall देखा जाए तो काफी अच्छा है इस APK का link म मैं जरूर दे दूँगा लेकिन यह work नहीं कर रहा है तो देने का कोई फाइदा नहीं है अगर आपको जरुवत पड़ती है क्योंकि आपकी उसमें चलेगा नहीं उसके लावर camera वगेरा आपको same as usual अच्छा देखने को मिलता है कोई नया improvement ऐसी खास नहीं है 4K camera to API वगेरा कुछ भी आपको देखने का नहीं मिलता है एव वर्ल आपको same मिलेगा जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो पहले भी आप यहाँ पर देख पा रहे थे अब यहाँ पर बात कर लें क्या आपको जो वैदर application है वो भी as usual देखने को मिल रहा है थोड़े बहुत changes यहाँ पर automatically shot हो जाएंगी फोटो यहाँ पर आपको हिसाब से अगर कोई people है वगेरा है उस हिसाब से automatically shot होने का option आ जाता है हाला कि आप देख पाऊगे picture quality तो काफी अच्छी आपको यहाँ पर इसके अंदर देखने को मिल जाती है overall देखा जाए तो काफी अच्छा improvement मिलता है theme apps वगे यहाँ पर आपको मिल सक टाइप यहाँ पर लगाएगा है जो की देखने में भी काफी अच्छी आप आपको देखते हैं यहाँ पर बूट अनिमेशन बूट आडियो देखने को मिल जाता है क्योंकि चाइना थीम में है overall आप देख से तो इस तरीके सी आपको देखने को मि कुछ नया नहीं है अगर आता है तो जरूर से आपको वीडियो बना के दिखा दूँगा तो फिलहाल के लिए तो इस वीडियो में तहीं अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक शेयर जरूर कर दिना वियो वाल पर अच्छा लग रहा है तो लिंक इसका मिल तो मिलता हूँ अपको नहीं वीडियो में तब तक लिए जहिंद बंद मातरम ठेक क्यार बाइ बाइ अगर एंड्रोइट क्यू की वीडियो नहीं देखी है रैडमी नोट 7 पे तो देख लेना लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में